तो दोस्तों ये है एक थ्री इन वन गैजेट जो कि आपके बहुत काम आ सकता है। ये एक पावर बैंक भी है, एक रिचार्जेबल इमरजेंसी लाइट और एक जो है tablefan भी है जो कि गर्मियों में आपके बहुत काम आ सकता है। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं एक और नए और अमेजिंग वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी थ्री इन वन गैजेट को बनाकर दिखाने वाला हूं जो कि एक powerful power bank, emergency light और जो है एक tablefan होने वाला है। और इसे आप बहुत ही ईजिली अपने घर पर बना सकते हैं कुछ स्टेप्स में। मैं आपको एक एक स्टेप एक्सप्लेन करने वाला हूं इस वीडियो में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल होने वाली है और इसके इस वीडियो की मदद से आप बहुत ही इजीली इसे बना लोगे। तो चलिए दोस्तों इसको बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन दबा दीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं, लेट्स मेक it.
तो दोस्तों इस थ्री इन वन गैजेट को बनाने के लिए मैं यहाँ पर स्विच बोर्ड का यूज करने वाला हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये तीन सॉकेट वाला स्विच बोर्ड है। तो इसके ऊपर का जो पार्ट होता है उसका हम यूज़ नहीं करेंगे, इस नीचे वाले हिस्से का ही हम इसमें यूज करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्क्रू कसने के लिए यहाँ पर चार स्ट्रक्चर बने होते हैं, इसको हम जो है तोड़ देंगे, इसका हमें यूज़ नहीं है। और हम जो प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं उसमें ये जब लगा रहेगा तो दिक्कत भी होगी उसको बनाने में, तो इसको हम निकाल देंगे तो काफ़ी आसानी से ये जो है निकल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है निकल चुका है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दोस्तों हमें चाहिए होगा एक पावर बैंक मॉड्यूल। और ये जो पावर बैंक मॉड्यूल है मुझे मेरे लोकल मार्केट से नब्बे रुपए का मिला और मार्केट में अलग अलग तरीके के अलग अलग शेप, अलग अलग साइज, यहाँ तक कि इसमें जो यूएसबी सॉकेट लगता है उनकी संख्या भी ज़्यादा कम हो सकती है। और ये जो पावर बैंक मॉड्यूल्स हैं ये ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं। तो ये जो मेरा पावर बैंक मॉड्यूल है इसके एक पोर्ट में से आपको एक एम्पियर का करंट, दूसरे में से दो एम्पियर का करंट मिलेगा, जिससे कि आप जो है अपने फोन को फास्ट चार्ज कर सकते हैं। और इस पावर बैंक मॉड्यूल को हम इस बॉक्स में कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगा देंगे और इसको लगाने के लिए हमें कटिंग भी करनी होगी यूएसबी पोर्ट के बराबर की। तो चलिए इसको हम कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने कटिंग कर ली है, दो जो है यूएसबी पोर्ट के लिए और एक जो है जो पावर बैंक में चार्जिंग जैक लगा है उसके लिए। तो अब ये जो पावर बैंक मॉड्यूल है कितने आसानी से और कितने अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो जाएगा आप देख सकते हैं। अब ये जो पावर बैंक मॉड्यूल है इसके साथ हमें कुछ बैटरीज भी कनेक्ट करनी होंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लैपटॉप की अठारह छह सौ की लिथियम आयन बैटरीज हैं जो कि काफ़ी ईजिली आपको मार्केट में मिल जाएंगी। अब इन सभी बैटरीज को हमें पैरेलल में कनेक्ट करना होगा। पैरेलल यानी कि सभी नेगेटिव टर्मिनल को एक साथ कनेक्ट करना होगा और सभी पॉजिटिव टर्मिनल को एक साथ कनेक्ट करना होगा। तो उसी तरह मैंने अरेंज करके यहाँ पर रख दिया है और इनको जो है एक दूसरे से चिपका दिया जाएगा। तो मैं यहाँ पर फेविक्विक यूज कर रहा हूँ और फेविक्विक से इन चारों बैटरीज को काफ़ी अच्छे से चिपका दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है चिपक चुका है। अब हमें इन्हें जो है कनेक्ट करना है। तो चलिए जल्दी से इन्हें कनेक्ट कर लिया जाए। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी नेगेटिव टर्मिनल ऊपर में मैंने रख दिया है और मैंने एक वायर का टुकड़ा ले लिया है जिससे कि थोड़ा लंबा कवर हटा लिया है ताकि सभी जो नेगेटिव टर्मिनल हैं काफ़ी अच्छे से कनेक्ट हो सकें। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप भी इसे जो है कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी नेगेटिव टर्मिनल कनेक्ट हो चुके हैं। अब चलिए दूसरी तरफ पलट के इसको कुछ इस तरीके से रखते हैं कि सभी पॉजिटिव टर्मिनल एक साथ हो जाएं। और फिर एक रेड वायर का टुकड़ा मैंने लिया है ताकि हमें समझ में आ सके कि कौन सा पॉजिटिव और कौन सा नेगेटिव है। इसको भी हम कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे और चारों बैटरीज अच्छे से कनेक्ट हो चुकी हैं अब पैरेलल में, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं। तो चारों बैटरीज के पैरेलल में कनेक्ट हो जाने के बाद अब हम इन बैटरीज को पावर बैंक मॉड्यूल से भी कनेक्ट करेंगे। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये पावर बैंक मॉड्यूल है और इस पे बी प्लस और बी माइनस का सिंबल बना हुआ आपको दिख जाएगा। बी माइनस यानी कि बैटरी का नेगेटिव वायर इस पर कनेक्ट होगा और बी प्लस यानी कि बैटरी का पॉजिटिव वायर कनेक्ट होगा। काफी ईजी कनेक्शन है दोस्तों, आप जो है बहुत ही आसानी से इसको कर लोगे। आप यहां पर देख सकते हैं ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिर्फ बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल को पावर बैंक के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देना है और हमारा पावर बैंक बनकर तैयार हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है ऑन भी हो चुका है। अब इस पूरे सिस्टम को हमें अपने बॉक्स में डालना होगा। तो पावर बैंक लगाने के लिए हमने जो है गैप तो पहले से ही बना लिया था। अब चलिए इस पर जो है ग्लू लगा लेते हैं और ग्लू लगाकर बैटरीज और पावर बैंक मॉड्यूल को अपने बॉक्स में फिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटरी जो है काफ़ी अच्छे से ग्लू गन से चिपक जाएगा। तो बैटरी यहाँ पर फिक्स हो चुकी है। अब चलिए पावर बैंक मॉड्यूल को भी यहाँ पर फिक्स कर लेते हैं। तो पावर बैंक मॉड्यूल को भी यहाँ पर फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पर ग्लू का ही यूज करने वाला हूं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने ग्लू लगा दिया है और ये जो पावर बैंक मॉड्यूल है काफी अच्छे से यहाँ पर जो है फिक्स हो जाएगा। और हमने कटिंग एकदम एक्यूरेट की है ताकि दोनों सॉकेट जो है एकदम अच्छे से दोनों गैप में फिक्स हो जाए और चार्जिंग जो जैक है वो भी काफी अच्छे से यहाँ पर बाहर की तरफ निकला रहा है। और फिर से हम जो है थोड़ा बहुत यहाँ पर ग्लू लगा देंगे। आप जो है बैटरी पर भी ग्लू लगा दीजिएगा ताकि ये सभी जो है काफी अच्छे से यहाँ पर लगे रहें। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। लगभग पावर बैंक वाला पूरा सेक्शन बनकर हमारा तैयार हो चुका है। अब जो है इससे आप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। अब हमें आगे बढ़ना है, इसमें और भी कुछ ऐड करना है। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और इसके ऊपर जो है इसको कवर करने के लिए हम जो है पीवीसी सीट का एक टुकड़ा लेंगे और पीवीसी सीट के टुकड़े से हम इसी के एक्यूरेट साइज का कटिंग कर लेंगे। तो चलिए उसको मैं कटिंग करके लाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसको मैंने कटिंग कर लिया है। आप भी बहुत ही ईजिली इसका कटिंग कर सकते हैं। अब ये जो है इसके ऊपर काफी अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो अब हमें इस ऊपर लगने वाले पीवीसी सीट पे भी कुछ चीजें ऐड करनी है, जिसके लिए हमें जो है इस पे कटिंग करनी होगी। तो चलिए फटाफट से इस पे कटिंग करके मैं आपको दिखाता हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कटिंग हो चुकी है। एक जो है मैंने सर्कुलर कटिंग की है और दो जो है यहाँ पर स्विच लगाने के लिए कटिंग की है। तो चलिए जिन जिन चीज़ों के लिए मैंने कटिंग की है वहां पर उसे लगाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है बिजली फिटिंग वाली पाइप है और इसको जो है मैंने ऊपर से थोड़ा सा स्लोप ऐसे बना दिया है ताकि हम इस छोटे से पाइप के टुकड़े को यहाँ पे लगा सकें। और ये जो स्लोप है कैसे बना, तो आप जो है दूसरा पाइप का टुकड़ा लेंगे और उसमें सैंड पेपर लगाकर इसके ऊपर ऐसे घीस देंगे तो ये जो है स्लोप बन जाएगा। तो ये जो हमारा पाइप का टुकड़ा है छोटा वाला, इस पे हमें एक छोटा सा छेद करना होगा ताकि वायर को हम इसके थ्रू अंदर ले जा सकें। तो यहाँ पर मैं जो है छोटा सा एक छेद कर ले रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है छेद हो चुका है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इस छोटे से पाइप के टुकड़े को हम इस बड़े वाले पाइप के टुकड़े के ऊपर कुछ इस तरीके से चिपका देते हैं और इसको भी चिपकाने के लिए मैं फेविक्विक का यूज करूंगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से इसको चिपका लिया जाए और चिपका कर आगे बढ़ा जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ मैंने फेविक्विक लगाकर इसको काफ़ी अच्छे से यहाँ पर चिपका लिया है। अब चलिए इसको रखते हैं और आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों हमें चाहिए होगा एक डीसी मोटर, और ये जो डीसी मोटर है मैं मार्केट से खरीद कर लाया हूँ और ये जो है मुझे पच्चीस रुपये का मिला है। आप जो है डीवीडी में से निकला हुआ कुछ इस तरीके का मोटर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इसका आरपीएम थोड़ा कम होता है और ये जो मोटर है इसका आरपीएम उसकी अपेक्षा ज़्यादा होता है। और इस मोटर को हम कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगाएंगे। तो इसको लगाने के लिए मैंने एक छोटा सा जो है सर्कल के स्ट्रक्चर का कुछ इस तरीके से कटिंग किया है, जिसमें कि ये जो मोटर है काफी अच्छे से चला जाएगा और इसे हम मोटर के ऊपर चिपका देंगे। आप चाहो तो इसे जो है स्क्रू की हेल्प से कस भी सकते हो, दो होल बनाकर। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मोटर में पहले से ही दो होल बने हुए हैं। तो हम यहाँ पर मोटर के ऊपर बहुत ही हल्का सा फेविक्विक लगाएंगे और इसको कुछ इस तरीके से चिपका देंगे। और फेविक्विक लगाते समय आप जो है ये ध्यान दें कि मोटर के अंदर जो है फेविक्विक न जाए, वरना मोटर जो है जाम हो जाएगा। तो इसको चिपकाते समय बहुत ही सावधानी रखें, फेविक्विक का एक भी बूंद मोटर के अंदर नहीं जाना चाहिए, सिर्फ उसके ऊपर वाले बॉडी से ये जो हमारा पीवीसी सीट का गोल टुकड़ा है सिर्फ उससे ही चिपकना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने लगभग चिपका लिया है, थोड़ा सा और मजबूती के लिए मैं जो है अच्छे से चिपका लेता हूँ। तो अगर आप जो है ये रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आप जो है स्क्रू से भी इसको कस सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो है काफ़ी अच्छे से चिपक चुका है। अब मोटर पे हम दो वायर को सोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मोटर के पीछे जो है दो टर्मिनल बने होते हैं, उस पर हम पॉजिटिव और नेगेटिव का ध्यान रख के दो वायर कनेक्ट कर देंगे। और यहाँ पर वायर का लेंथ आपको पाइप के बराबर रखना है, लगभग उससे थोड़ा सा बड़ा ही रख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर दो वायर मैंने लगा दिया है और इसको हम जो है यहाँ पर सोल्ड कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वायर जो है सोल्ड हो चुका है। अब इन दोनों वायर्स को आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो दोनों वायर मैंने मोटर पे कनेक्ट किया है, इन दोनों वायर्स को यहाँ पर मैंने एक होल बनाया था इस छोटे वाले पाइप के टुकड़े में, जो कि ऊपर लगा हुआ है, उसी होल के थ्रू हम इस लंबे वाले पाइप में इन दोनों वायर्स को इंटर करा देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वायर को मैंने इसके अंदर डाल दिया है और जो वायर है वो बाहर निकल चुका है। अब चलिए इसको जो है हम कुछ इस तरीके से लगा देते हैं। तो मोटर यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फिक्स हो जाएगा। और ये जो सीट है मैंने इसीलिए लगाया है ताकि ये जो है आगे से कवर रहे और इसको हम जब चिपका दें तो मोटर काफ़ी अच्छे से इसमें फिक्स हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मोटर जो है काफ़ी अच्छे से फिक्स हो चुका है। अब पीछे जो है थोड़ा सा खाली लग रहा है तो एक और उसी की तरह सीट लेंगे और पीछे भी चिपका देंगे ताकि ये जो है देखने में सुंदर लगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मोटर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से फिक्स हो चुका है और मोटर से आने वाला दोनों वायर जो है हमने बाहर की तरफ निकाल लिया है। तो अब ये जो हमारा पूरा स्ट्रक्चर है इसको फिक्स करने के लिए हमने इस पीवीसी सीट पे राउंड कटिंग की थी। तो चलिए इसको हम लगा देते हैं और लगाकर यहाँ पर इसको भी चिपका देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये लग चुका है, एकदम एक्यूरेट इसी की साइज का मैंने कटिंग किया हुआ था। तो यहाँ पर ये जो है चिपक चुका है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो तो इन दोनों गैप्स में हम दो स्विच लगाएंगे। मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये दोनों जो गैप्स हैं ये स्विचेस के लिए हैं। तो यहाँ पर डीसी स्विच मैं लगा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों स्विचेस को मैंने काफ़ी अच्छे से लगा दिया है। अब इन दोनों स्विचेस का कनेक्शन करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि स्विच के किसी भी एक टर्मिनल को दूसरे स्विच के किसी भी एक टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एक वायर के थ्रू मैं कर रहा हूँ, यानी कि दोनों स्विच के एक एक टर्मिनल को एक साथ कनेक्ट कर देना है। इसके बाद ये जो मोटर से आ रहा रेड वायर है उसको हम कनेक्ट कर देंगे स्विच के किसी भी एक टर्मिनल पे, किसी भी एक स्विच के किसी भी एक टर्मिनल पे आपको कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मोटर का जो रेड वायर है उसका कनेक्शन हमने स्विच से कर दिया है। अब यहाँ पर हमें जो है एक लाइट लगाना है जो कि एलईडी प्लेट होगा। उसके लिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा होल बनाने वाला हूं। तो चलिए फटाफट से यहां पर होल बना लिया जाए। तो दोस्तों यहां पे आप देख सकते हैं कि मैंने होल बना लिया है। इसके बाद हमें यहां पर एक डीसी एलईडी प्लेट लगाना होगा। तो ये जो है 5 वोल्ट डीसी पर चलने वाला एलईडी प्लेट है जिसको कि हम यहाँ पे लगाएंगे। तो चलिए फेविक्विक की हेल्प से इसको चिपका लेते हैं। आप चाहो तो स्क्रू की हेल्प से इसको कस भी सकते हो, बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो हमारा एलईडी प्लेट है ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना होगा कि इस पे जो बने टर्मिनल हैं उसको चेक करना होगा कि कौन सा पॉजिटिव और कौन सा नेगेटिव है। मैं यहाँ पर मल्टीमीटर से चेक कर रहा हूँ, आप चाहो तो किसी भी बैटरी से भी चेक कर सकते हो, बहुत ही अच्छे से मालूम चल जाएगा आपको। तो यहाँ पर मैंने एक रेड वायर लिया है जिसको कि एलईडी प्लेट के पॉजिटिव टर्मिनल पे कनेक्ट कर दूंगा और इस ब्लैक वायर को एलईडी टर्मिनल के नेगेटिव टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों वायर कनेक्ट हो चुके हैं। अब जो हमने सेंटर में इसके होल बनाया था उसी होल के थ्रू वायर को हम दूसरी तरफ कुछ इस तरीके से निकाल लेंगे ताकि इसका कनेक्शन जो है हम आगे का कर सकें।
तो चलिए इनका कनेक्शन करना शुरू करते हैं। उससे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मोटर से आ रही दोनों वायर था उसका पॉजिटिव वायर तो स्विच के एक टर्मिनल पे कनेक्ट है और नेगेटिव वायर को हम छोड़ देंगे और एलईडी प्लेट के नेगेटिव वायर को भी अभी हम छोड़ देंगे और यहाँ पर एलईडी प्लेट से आ रहे पॉजिटिव वायर को हम कनेक्ट कर देंगे दूसरे वाले स्विच के दूसरे टर्मिनल पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कनेक्शन हो चुका है और दोनों रेड वायर को मैंने स्विच के एक एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया है। अब ये जो दोनों नेगेटिव वायर है, इन दोनों नेगेटिव वायर को पहले हम एक साथ कर लेते हैं। तो चलिए इस पर से हम कवर हटा लेते हैं और दोनों नेगेटिव वायर को एक साथ कर लेते हैं। तो मैंने इन दोनों नेगेटिव वायर को एक साथ कर दिया है। दोनों नेगेटिव वायर यानी कि एलईडी प्लेट से आ रही नेगेटिव वायर और मोटर से आ रही नेगेटिव वायर, और इन दोनों नेगेटिव वायर को हम कनेक्ट करेंगे पावर बैंक के नेगेटिव वाले टर्मिनल पे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बैटरी का नेगेटिव वायर जहाँ पे कनेक्ट है पावर बैंक पे, वहीं पे हम इन दोनों नेगेटिव वायर को भी कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे काफी ईजी कनेक्शन है दोस्तों, आप बहुत ही ईजिली इसको कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें सिर्फ करना क्या है कि पॉजिटिव और नेगेटिव का पावर जो है हमें मोटर और एलईडी प्लेट तक पहुंचाना है। तो नेगेटिव का पावर तो यहाँ पे पहुंच गया क्योंकि हमने ये दोनों नेगेटिव वायर को कनेक्ट कर दिया है पावर बैंक के नेगेटिव वाले टर्मिनल पे, यानी बैटरी का भी पावर वहां पे पहुंच गया। अब इसके बाद हम एक वायर लेंगे और वायर को हम कनेक्ट करेंगे ये जो हमारा पावर बैंक है उसके पॉजिटिव वाले टर्मिनल पे। तो आप जो है बैटरी के पॉजिटिव वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करें या फिर पावर बैंक के पॉजिटिव वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करें, एक ही बात है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वायर का एक सिरा मैंने जो है पावर बैंक के पॉजिटिव वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया है और उसका दूसरा सिरा हमें कनेक्ट करना होगा स्विच के जो दोनों टर्मिनल एक साथ हमने कनेक्ट किए थे ना शुरू में, उसी दोनों टर्मिनल पे से किसी भी एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। तो ये जो पॉजिटिव का पावर है दोनों स्विचेज में, में चला जाएगा और स्विचेज के थ्रू जो हमारी एलईडी प्लेट है और मोटर है उसमें भी चला जाएगा। कनेक्शन सारे हो चुके हैं, काफी इजी कनेक्शन थे। आपने अगर वीडियो ध्यान से देखा होगा तो काफी आसानी से इसको कर लेंगे। अब चलिए ऊपर वाले पैनल को इसके ऊपर लगा देते हैं और लगाकर काफी अच्छे से इसको फिक्स कर देते हैं। तो ये जो ऊपर वाला पैनल है काफ़ी एक्यूरेटली फिक्स हो चुका है यहाँ पर। अब इसको जो है चारों तरफ से हम चिपका देते हैं। तो दोस्तों इसके चिपकने के बाद जो है ये लगभग तैयार हो जाएगा यूज के लिए। सिर्फ एक दो छोटा सा और काम करना होगा हमें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये लगभग कंप्लीट हो चुका है। अब सिर्फ एक दो काम करना बाकी है, जैसे कि मोटर में हमें प्रोपेलर लगाना है और यहाँ पे आप ये जो देख रहे हैं जो एलईडी प्लेट लगा हुआ है उस पे हमें एक डिफ्यूज़र लगाना होगा। और ये रहा वो डिफ्यूज़र जो कि पुराने एलईडी बल्ब में से आप निकाल सकते हैं। जो एलईडी बल्ब का सफ़ेद वाला हिस्सा होता है उसे आप यहाँ पर लगा सकते हैं। इससे होगा क्या कि जो आपकी लाइट आएगी एलईडी प्लेट में से वो जो है थ्री हो जाएगी और आंखों में चुभेगी भी नहीं। तो फेविक्विक से मैं इसे जो है यहाँ पर चिपका देता हूं और ये जो है काफ़ी अच्छे से यहाँ पे चिपक जाएगा और ये जो है देखने में भी अच्छा लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डिफ्यूजर जो है यहाँ पर चिपक चुका है। अब जो है मोटर में हमें हवा के लिए एक जो है प्रोपेलर लगाना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक मीडियम साइज का प्रोपेलर है जिसको कि मैं मोटर की जो शाफ्ट है बाहर निकली हुई उसमें लगा दूंगा और ये जो है काफ़ी अच्छे से लग जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है अब पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए इसको जो है हम चार्ज में लगाते हैं। तो यहाँ पर आप जो है किसी भी नॉर्मल माइक्रो यूएसबी चार्जिंग से आप इसे चार्ज लगा सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो पावर बैंक है हमारा चार्ज होने लगा। तो इसके अंदर लगी हुई बैटरी चार्ज हो रही है और इसमें जो है चार बैटरी लगी है, तो आप इसके बैटरी बैकअप का अंदाज़ा तो लगा ही सकते हैं। काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप होने वाला है। आप जो है फ़ैन और लाइट दोनों एक साथ यूज करते हैं तब भी। तो चलिए अब हम इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसके पावर बैंक की टेस्टिंग देखते हैं। तो उसी डेटा केबल से फिर से मैं जो है फ़ोन चार्ज करने वाला हूं अपना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे लगा दिया है। अब चलिए अपने स्मार्टफोन को इसके साथ कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा स्मार्टफोन है वो चार्ज होने लगा। और दोस्तों इसमें लगी हुई जो पावर बैंक मॉड्यूल है इसका यूज मैंने और भी कई वीडियोस में किया हुआ है और इसका मैंने पर्सनली भी यूज किया है और ये जो है काफ़ी अच्छा काम करता है। इसके एक सॉकेट में जो है एक एम्पियर का करंट, दूसरे में जो है दो एम्पियर का करंट आता है, जिससे आपका फ़ोन जो है फास्टली चार्ज होगा। अब चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब हम इसके फ़ैन को ऑन करते हैं। तो एक स्विच से जो है इसका फ़ैन ऑपरेट होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़ैन जो है कितने अच्छे तरीके से चल रहा है और ये जो है काफ़ी अच्छा हवा भी दे रहा है। ये गर्मियों में आपके बहुत काम आ सकता है। तो दोस्तों इसमें जो है हाई आरपीएम का एक मोटर यूज हुआ है, जिससे कि ये जो है काफ़ी तेज चल रहा है। अब चलिए दोस्तों इसके लाइट की टेस्टिंग देख लेते हैं।
तो यहाँ पर मैंने सभी लाइट्स ऑफ करके अंधेरा कर दिया है और इसको मैंने ऑन कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी रोशनी जो है इतनी है कि सभी चीज़ें काफ़ी अच्छे से विजिबल हो जा रही हैं, यानी कि आप जो है इसको ऑन करके अपना कोई भी काम बहुत ही आराम से कर सकते हैं।
तो I hope दोस्तों आपको हमारा ये गैजेट पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इससे कुछ सीखने को मिला हो, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कैसे ही नए और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद।